हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए आज बहुत ही छोटे से जानकारी लेकर आया हूँ, लेकिन बहुत ही काम का है जो आपको जानकारी होना चाहिए, नहीं तो आपको दिक्कत होगा। कहने का मतलब जब भी आप फंसेंगे या आपको आवश्यकता होगा तो आपको ये जानकारी हासिल करना ही होगा। तो आज हम देखेंगे कि R12 जो गैस है, जो गवर्नमेंट ने काफ़ी पहले ही बंद कर दिया है, तो क्या है कि अभी भी जो फ्रिज ऑलरेडी काम कर रहे हैं, R12 गैस से जो काम कर रहे हैं ऑलरेडी फ्रिज फील्ड में है, तो उन उनमें जब प्रॉब्लम आ रही है तो उसको तो रिपेयर करना होगा। जैसे मान लीजिए गैस से संबंधित समस्या जो आ रही है उसको तो रिपेयर करना होगा, और अगर रिपेयर नहीं होगा तो लास्ट में फ्रिज कंप्रेसर बदलना होगा। लेकिन जब अगर गैस बदलने से काम हो जाएगा तो हमको कंप्रेसर चेंज नहीं करना होगा। तो जैसे आर बाय R12 गैस तो है नहीं, तो उसके जगह में हम हाइड्रोकार्बन इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे भी आप देख रहे होंगे तो उसके जगह में हम हाइड्रोकार्बन चार्ज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो जैसे यहाँ पे ये भी दिया हुआ है कि एक सौ चौंतीस गैस जो आता है आर एक सौ चौंतीस से, उसके जगह में भी आप हाइड्रोकार्बन का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक वाक़या हुआ था कि किसी भाई ने एक सौ चौंतीस जो गैस है नॉर्मल वाला जो आता है, एक सौ चौंतीस गैस को भी चार्ज कर दिया और इसने इस रिप्लेस वाले वर्ड पे ध्यान नहीं दिया, सिर्फ उसने देखा कि एक सौ चौंतीस यहाँ लिखा हुआ है। तो क्या हुआ कि कुछ गैस जो चार्ज एक सौ चौंतीस का कर दिया और कुछ इसने हाइड्रोकार्बन उसमें मिक्स कर दिए, मतलब एक सौ चौंतीस और हाइड्रोकार्बन को मिक्स कर दिए, लेकिन ये ध्यान नहीं दिए कि एक सौ चौंतीस के जगह में आप इसको यूज कर सकते हैं हाइड्रोकार्बन। थोड़ा सा उनको समझने में दिक्कत हुआ और नया नया था फील्ड में, ज़्यादा जानकारी उनको नहीं था, इस वजह से छोटा सा हादसा हुआ। तो इससे लिए हमको सेफ्टी का सबसे पहले ध्यान देना है, क्योंकि जब तक प्रॉपर नॉलेज ना हो उसमें हमको काम नहीं करना चाहिए। तो अब काम करें लेकिन जानकारी लेके करें, क्यों लेके करें, क्योंकि सेफ्टी पहले है। तो आज जैसे हम बताने जा रहे थे कि जैसे R12 गैस तो बंद हो गया है, तो उसके जगह में आप इसको हाइड्रोकार्बन को चार्ज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। नहीं तो फ्रिज का आपको कंप्रेसर फिर बदलना होगा, जो कॉस्ट काफ़ी आएगा। तो पुराने फ्रिज में बहुत कम ही कस्टमर होंगे या कोई भी ऐसे व्यक्ति होंगे जो ज़्यादा पैसे दे के पुराने फ्रिज को रिपेयर करवाएंगे तो उसके जगह में आप हम हाइड्रोकार्बन चार्ज कर देंगे R12 के जगह में, तो कोई दिक्कत नहीं होगा, ये आसानी से काम करेगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो thank you दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए। और जो मेरे चैनल में नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर देंगे और बेल आइकन को भी प्रेस कर देंगे। तो thank you दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए, धन्यवाद।